हे सैकड़ों कर्म करने वाले ज्ञानी इंद्र, हमें पौरुष युक्त बल भरपूर दे और युद्ध में शत्रुओं को हराने वाला पुत्र दे। हे निवासक इंद्र, तू हमारा पिता और तू ही हमारी माता है, इसलिए तेरे पास सुख मांगते हैं। हे बल के लिए प्रसिद्ध और सामर्थ्यवान तथा सभी के द्वारा प्रशंसित इंद्र, बल से युक्त तेरी हम स्तुति करते हैं। तू हमें उत्तम पराक्रम करने का सामर्थ्य दे। हे धनवान, वज्रधारी, विलक्षण और बलवान इंद्र, वे धन दोनों ही हाथों से हमें भरपूर दे। हे इंद्र, जिसे तू तेजस्वी और चाहने योग्य मानता है, उसे हमें भरपूर दे। वे हम उस उत्तम धन के दान को लेने की इच्छा करते हैं। हे वज्रधारी इंद्र, तेरा नाना दिशाओं में जाने वाला प्रसिद्ध और विशाल मन है। उस मन से कठिनता से मिलने वाले धन को भी बल बढ़ाने के लिए हमें दे। उपमा, इस अध्याय में आई हुई उपमाओं को देखिए। उष्णा ऋषि के समान कवि काव्यों को बोलता है। रथ और घोड़े के समान यश की इच्छा करने वाले सोमरस धन पाने के लिए प्रयत्न करते हैं। युद्ध में जाने वाले रथ के समान प्रेरित हुए सोमरस हाथों में धारण किए जाते हैं। पाने के लिए सोमपात्र हाथ में पकड़े जाते हैं। भार उठाकर ले जाने वाले मजदूरों के हाथों पर जिस प्रकार बोझ उठाकर रखा जाता है, उसी प्रकार सोमपात्र सोम पीने के लिए हाथों से उठाए जाते हैं। स्तुतियों से जैसे राजा खुश होते हैं, उसी प्रकार सोमरस गाय के दूध से सुशोभित होते हैं। सात ऋत्विजों द्वारा जैसे यज्ञ सिद्ध होता है, उसी प्रकार सोम गाय के दूध से सिद्ध होता है। लड़के की जैसे उसकी माता देखभाल करती है, उसी प्रकार नए जलाए गए उस अग्नि की ऋत्विज देखभाल करते हैं। बालकों को जैसे पिता आभूषणों से सजाता है, उसी प्रकार ऋत्विज यज्ञों से अग्नि की शोभा बढ़ाते हैं। पुरुष जैसे स्त्रियों के साथ आनंद से रहता है, उसी प्रकार सोम पानी के साथ रहता है। इंद्र का जैसे लोग यज्ञों से सत्कार करते हैं, उसी प्रकार सोम का भी सत्कार यज्ञों से करते हैं। माताओं के साथ जिस प्रकार लड़का रहता है, उसी प्रकार इस सोम को जलों के साथ मिलाओ। प्रजाओं का राजा जैसे शत्रुओं को दूर करता है, उसी प्रकार सोम शत्रुओं को दूर करता है। अथ नवमोऽध्यायः प्रथमः खंडः। अभी-अभी उत्पन्न होने के कारण बालक के समान रहने वाले सबों के द्वारा पूज्य इस सोम को मरुत शुद्ध करते हैं। सात संख्या के इस ज्ञानवर्धक सोम को सुशोभित करते हैं। उसके बाद यह ज्ञानी सोम स्तोत्र के काव्यों से जो स्तुति प्रारंभ हुई है, उसे सुनते हुए, शब्द करते हुए छलनी से छाना जाता है। ऋषि के समान मन वाला, ऋषियों को बनाने वाला, सबका सेवन करने वाला, हजारों स्तुतियों से प्रशंसित कवि की योग्यता को प्राप्त हुआ जो सोम है, वह अत्यंत पूज्य तीसरे धाम में रहने वाले और स्तुत्य होकर विशेष तेजस्वी बने हुए इंद्र को और अधिक प्रकाशित करता है। कलश में रहने वाला प्रशंसनीय, शक्तिमान, गति करने वाला, गाय प्राप्त करने वाला, गाय के दूध में मिलाया जाने वाला, बहने वाला, जल के लहरों के समुद्र में मिलाया जाने वाला, शस्त्रों को धारण करने वाला, वह बलवान सोम चतुर्थ धाम में रहता है, ऊंचे स्थान में विराजता है। ये सोमरस इस इंद्र का सामर्थ्य बढ़ाते हुए इंद्र को प्रिय लगने वाले रस की दृष्टि करते हैं। रस नीचे के बर्तन में छनकर गिरता है। हे छने हुए और बर्तन में रखे हुए सोम रसों, वायु और अश्विनों को प्राप्त होकर वे तुम हमें उत्तम वीरता दो। हे सोम, छाना जाता हुआ तू इंद्र की आराधना के लिए हृदयों को प्रेरित कर, मैं देवों के यज्ञ स्थान में आकर बैठ गया हूँ। हे सोम, तुझे दस अंगुलियाँ शुद्ध करती हैं, सात होतागण तुझे संतुष्ट करते हैं, ज्ञानी तेरा अनुसरण करके मुझे प्रसन्न करते हैं। हे सोम, बालों की छलनी से छाना जाने वाले, सुख बढ़ाने वाले तुझे देवों का आनंद देने के लिए गाय के दूध में मिलाते हैं। शुद्ध होकर कलशों में आकर रहने वाला, चमकने वाला, हरे रंग का सोम गाय के वस्त्रों को पहनता है, अर्थात गाय के दूध में मिलाया जाता है। हे सोम, धन से युक्त हमारे लिए छनता जा, सब शत्रुओं को नष्ट कर और अपने मित्र इंद्र के पेट में प्रविष्ट हो जा। हे सोम, मनुष्य का निरीक्षण करने वाले, इंद्र के द्वारा पिए जाने योग्य तथा सबको जानने वाले तुझे प्राप्त करके संतान और अन्न प्राप्त करें। हे सोम, तू द्युलोक में वृष्टि कर, पृथ्वी पर अन्न उत्पन्न कर, संग्राम में उपयोगी होने वाले सामर्थ्य हमें दे। यहाँ पहला खंड समाप्त हुआ। द्वितीय खंड। हजारों धाराओं से बालों की छलनी से छाना जाने वाला सोम वायु और इंद्र के पीने के लिए बर्तन में जाता है। हे अपने संरक्षण की इच्छा करने वाले उद्गाता आदि याजकों, तुम शुद्ध होने वाले ज्ञानी देवों के पीने के लिए छाने जाने वाले सोम के लिए मंत्रों का गान करो। अन्न दान करने के लिए प्रशंसित होने वाले, हजारों प्रकार के बल बढ़ाने वाले ये सोमरस शुद्ध किए जाते हैं। हे सोम, तेजस्वी और उत्तम सामर्थ्य हमें दे और अन्न दान करने के लिए बहुत सा अन्न हमें दे। संग्राम के लिए प्रेरित हुए सोमरस शीघ्रगामी घोड़े के समान ऋत्विजों के द्वारा बालों की बनी छलनी से छाने जाते हैं। वे निचोड़े गए दिव्य सोमरस हमें हजारों प्रकार के धन और उत्तम सामर्थ्य देवें। शब्द करने वाले सोम गायें जैसे बछड़ों के पास जाती हैं, उसी प्रकार कलश में जाते हैं और हाथों से धारण किए जाते हैं। सोम इंद्र को दिया जाता है। हे सोम, वह तू आनंद देने वाला और छाना जाने वाला शब्द करते हुए सब शत्रुओं को नष्ट कर। हे सोमो, दान न देने वाले शत्रुओं का नाश करते हुए तथा अपने तेज से चमकते हुए तुम यज्ञ के स्थान पर बैठो। यहाँ दूसरा खंड समाप्त हुआ। तृतीय खंड। यज्ञ के लिए तैयार किए गए बहुत मीठे और तेजस्वी सोमरस इंद्र के लिए धारा से छनते जाते हैं। हे ऋत्विजों, सोम पीने के लिए इंद्र की सेवा करो। दुधारू गायें जिस प्रकार अपने बछड़े की सेवा करती हैं, उसी प्रकार तुम इंद्र की सेवा करो। आनंद बढ़ाने वाला सोम यज्ञशाला में निवास करता है। जैसे नदी के तरंगों में यह ज्ञानी सोम रहता है, उसी प्रकार यह गांधर्वी में भी रहता है। छलनी में शुद्ध होता है। उत्तम यज्ञ करने वाला महान ज्ञानी यह सोम है। वह अंतरिक्ष की नाभि के समान बालों की छलनी के ऊपर महत्वशाली होता है। जो सोम कलशों में छलनी के बीच में रखा हुआ है, उस सोम को जल स्पर्श करे। सोम मीठा रस जिसमें टपकता है, उस बर्तन को पूरा भर देता है। वह जल के आश्रय स्थान पर शब्द करता हुआ जाता है। नित्य जिसकी स्तुति की जाती है, ऐसा वन का स्वामी सोम मनुष्यों को संगठन करने के लिए प्रेरित करता हुआ सबसे मीठे वचन बोलने के अंतःकरण में रहने वाली स्तुति को स्वीकार करे। हे शुद्ध होने वाले सोम, सहस्त्र तेजों से युक्त अपना घर तथा धन हमें दे। ज्ञानी सोमरस श्रेष्ठ स्थान में रहने वाले ज्ञानी के समान अपनी धार से द्युलोक के प्रिय स्थान की ओर प्रेरणा करता है। यहाँ तीसरा खंड समाप्त हुआ। चतुर्थ खंड। हे सोम, समुद्र की लहरों के शब्द के समान तेरे वेग से बहने की आवाज़ निकलती है। ऐसा तू वाण नामक बाजे के समान शब्द कर। तेरी उत्पत्ति होने के बाद यज्ञ करने वाले ऋत्विज ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद के मंत्र बोलने लगते हैं। तब तू ऊंचे स्थान पर रखे हुए बालों की बनी छलनी में जाता है। प्रिय और हरे रंग के पत्थरों द्वारा कूटे गए मीठे सोम रस को छानने वाले ऋत्विज भेड़ के बालों की बनी छलनी से छानते हैं। हे परम हर्ष बढ़ाने वाले सोम, इंद्र के पेट में जाने के लिए छलनी से धार बांधकर छनता जा। हे आनंद देने वाले सोम, तेजस्वी गाय के दूध आदि पदार्थों के साथ मिलकर छनता जा और इंद्र के पेट में जा। यहाँ चौथा खंड समाप्त हुआ। पंचमः खंडः। हे सोम, इस रीति से इंद्र के पीने के लिए तू छनता जा। तेरा यह रस संग्राम में निन्यानवे शत्रुओं को नष्ट करता है। उसी समय शत्रु के नगरों का नाश यह सोम करता है। इस प्रकार यज्ञ करने वाले दिवोदास के लिए संबरासुर को और उत्तम तुर्वश को और यदु को इंद्र ने मारा। हे सोम, घोड़े प्राप्त करने वाला तू हमें गाय और सोने से युक्त घोड़े को और अनेक प्रकार के अन्न को दे।
सोम शत्रु को मारकर दान न देने वाले दुष्टों को दूर करके इंद्र के स्थान के पास जाने के लिए छाना जाता है। हे छाने जाने वाले सोम, हमें बहुत सा धन भरपूर दे, शत्रुओं को मार और पुत्रों से युक्त यश दे। हे सोम, जब छाना जाने वाला तू यज्ञ करने वालों को धन देने की इच्छा करता है, तब धन देने की इच्छा करने वाले तुझे सैकड़ों शत्रु भी रोक नहीं सकते। हे सोम, मनुष्य को हितकारक जल देने वाले तूने जिस चमकने वाली धारा से सूर्य को प्रकाशित किया, उसी धारा से छनता जा।